दोस्तों, अगर आपको भी अपनी Paytm की वॉलेट KYC करानी है, सिर्फ वॉलेट KYC करानी है, तो आपके लिए खुशखबरी निकल कर आ रही है, क्योंकि अब आप Paytm की वॉलेट KYC बहुत ही आसानी के साथ करा सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको Paytm wallet KYC करके खुद दिखाने वाला हूं और आप किस तरीके से Paytm KYC को कर सकते हैं इसके बारे में आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल में दिखाने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर Paytm wallet है और Paytm wallet में यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है। आप सभी को मालूम ही होगा Paytm KYC पर इस वक्त बैन चल रहा है, लेकिन आप Paytm KYC बैन के बाद भी किस तरीके से करा सकते हैं, तो आपको मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहूंगा। जी हाँ, अगर आपको Paytm KYC करानी है तो आप घर पर बैठे इस अटेम्प्ट को मत कीजिएगा, क्योंकि Paytm KYC कराने वाले लोग ज़्यादातर यही गलती करते हैं जिसकी वजह से उनकी Paytm KYC नहीं हो पाती है, खासकर वॉलेट KYC। और जैसा कि आप सभी को पता है यहाँ पर Paytm Wallet में बैन लगा हुआ है, यानी कि Paytm KYC के सभी यूजर किसी भी तरीके की KYC नहीं करा सकते हैं, लेकिन एक तरीके से आप Paytm की KYC करा सकते हैं। जी हाँ, Paytm एजेंट ऐप के माध्यम से, यानी कि जितने भी Paytm के नियर बाई एजेंट होते हैं जो KYC करते हैं, यानी कि आपके एरिया में बहुत सारे एजेंट होंगे जो Paytm की KYC करते हैं, Paytm का सेविंग अकाउंट, Paytm का वॉलेट KYC, जैसा कि मैं अपने एरिया में करता हूं, लेकिन आपको अपने एरिया में जाना है और Paytm के जितने भी बीसी एजेंट होते हैं जिनके पास ये वाला ऐप होता है जिसके जिनमें लिखा हुआ होता है KYC and saving account opening, तो उनके पास चले जाना है। जी हाँ, वहाँ पर ही आपको जाना है। घर पर बैठे कोई भी डिटेल मत भरिएगा। देखिए यहाँ पर ऑप्शन तो आ रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन आ रहा है, मैं यहाँ पर कंप्लीट KYC पे क्लिक करके अपनी KYC वगैरह कर सकता हूँ। यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन आ रहा है अपग्रेड your account now, तो मैं यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से ये वीडियो KYC और डिटेल वगैरह की वो यहाँ पर डिटेल वगैरह डाल सकता हूँ, वीडियो KYC कर सकता हूँ, या मैं यहाँ पर डिटेल भी फिल कर सकता हूँ KYC at your door step. लेकिन यहाँ पर अगर मैं ये वाली डिटेल डाल दूंगा तो यहाँ पता है आपके साथ क्या होगा कि आपका जो वो होगा फाइल होगी या जो एप्लीकेशन होगी वो पेंडिंग में चली जाएगी। जी हाँ, पेंडिंग में पड़ी रहेगी, आप इंतजार करते रहोगे, आज होगी, कल को होगी, तीन दिन बाद होगी, हफ्ते भर होगी, आप इस तरीके से इंतजार करते रहोगे, लेकिन आपकी KYC नहीं होगी। जी हाँ, आप अटके रह जाओगे और आप परेशान होंगे। तो इसीलिए मैं आपको सलाह दे रहा हूं कि अगर आपको KYC करनी है, आपको अगर Paytm का वॉलेट KYC कराना है तो यहाँ पर आपको अपने एजेंट के पास जरूर जाना है। जैसा कि मेरे पास एजेंट ऐप है तो, लेकिन आपको अपने एरिया के बीसी एजेंट से मिलना है। जी, बीसी एजेंट वही होते हैं जो KYC करते हैं, तो आपको अपने एरिया में करना है, ऑनलाइन वगैरह किसी भी तरीके में नहीं पड़ना है, क्योंकि ऑनलाइन कराएंगे तो किसी तरीके के फ्रॉड में भी फंस सकते हैं और तब यानी कि Paytm Wallet भी KYC भी नहीं होगी। तो Paytm KYC करानी है तो आप सिंपली एजेंट के पास जाइए, वहां पर इसके पास ये वाला ऑप्शन होगा KYC and saving account opening, वो यहाँ पर क्लिक करेगा, मोबाइल नंबर डालेगा, मोबाइल नंबर डालने के बाद प्रोसीड पे क्लिक करेगा और जो आपकी आधार कार्ड की डिटेल है, फिंगर फिंगरप्रिंट वगैरह है आपके लेगा और आपकी वॉलेट KYC हो जाएगी। दस दिन में आपके पास क्यूआर कोड भेजा जाएगा, यानी कि अब जो Paytm की नई KYC प्रोसेस के अकॉर्डिंग एक नया रूल निकल कर आया है, अब आपके पास एक क्यूआर कोड आएगा, दस दिन के अंदर आपके एड्रेस पर आ जाएगा वो क्यूआर कोड और आपको Paytm के अंदर जाके उसे स्कैन करना होगा। जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो आपकी Paytm Wallet Kyc आराम से हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, मिनी KYC अगर आपकी हुई हुई है तो Paytm Wallet के अंदर आपको किसी भी तरीके की KYC कराने की जरूरत नहीं है, आप लेन देन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको फुल KYC करानी है तो थोड़ा सा इंतजार करना होगा। थोड़ा सा इंतजार करने के बाद जब Paytm की KYC के ऊपर से बैन हट जाएगा, यानी कि बैन इसके ऊपर से हटा दिया जाएगा, तो आप मिनी KYC के साथ साथ फुल KYC भी करा सकते हैं। तो इस तरीके से Paytm की वॉलेट KYC के बारे में मुझे आज कुछ आज की वीडियो में आपको अपडेट देना था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपको Paytm से पैसे कमाने हैं या ग्रो ऐप से पैसे कमाने हैं तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाना है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी ऐप का लिंक भी मिल जाएगा, जाकर डाउनलोड कीजिएगा और रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और आप इस तरीके से पैसे भी कमा सकते हैं। बस आज की वीडियो में मुझे आपको यही बताना था। अगर आपका कोई सवाल रह गया हो कॉमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा और आपके मन में।